मैं आज आप लोगों के लिए मदहौल पॉसू मंडी से कुछ भैंस का डिटेल ले कर आया हूँ यह मंडी है जो सब्ताहिक है जो मंगरवार को लगता है और इस मंडी की दूरी की बात करें तो बिहार की रधानी पटना से मातर 56 किलो मीटर है और हाजी पूर से 32 किलो मीटर है तो चलिए मैं आप लोगो को कुछ भैंस आप लोग देख सकते हो किसान भाईयों जो काफी बेहतरीन और संदार आज की मंडी में सेल के लिए उपलब्द हुई है order order भी आप लोग देख सकते हो जो काफी बेहतरीन और संदार बनाई हुई है और इनका honor है एवाली भैंस को चला कर भी दिखलाने का परियास कर रहे हैं जो कि आप लोग order order भी देख सकते हो काफी बेहतरीन और संदार बनाई हुई है मदहौल पस्वमंडी से आप लोग को कुछ भैंस का डिटेल देखने को मिल रहा है तो चलिए मैं आप लोग के इसे बैंस की इनका उनर से डिटेल देने का परियास करूंगा इसे पर आप लोग को और करीब से देखाने का परियास कर रहा हूं जो कि आप लोग इसकी इन पर निए खूख सकते हो काफी बेती में कितना है और बच्चा क्या है निया पाडी बच्चा है और दूद कितना कर रही है उर रहेट कितना मांग रहे हैं एक लाख पाउच आ इतना तक के सेल कर लिजीए गाम पाइनल प्राइस बताए जोकि आप लोग देख सकते हो इनका उनर एक लाख रुपिया पता है हलाक इतना तक को सेल हो पाना असंभब बात है तो कोजिस करूँगा मैं आप लोग को अगल बहेंस को लेकर चलने का आप लोग देख सकते हो किसान भाईयों जो की काफी बहतरीन और संदार हाइट और लेंद के बहेंस है तो मैं आप लोग को बैक से देखाने का पडियास कर रहा हूँ जिसे आप लोग को पता चल सकेगा कि एक इस परकार की भेंस है और इनका अनर से हमने के साथ मधेल पस्वनडी में सेल के लिए उपलब्द हो रही है जो कि आप लोग अडर उडर भी देख सकते हो काफी बेहतरीन और संदार है तो मैं कोशिस करूँगा इनका ओनर से एबाली भेंस का डिटेल लेने का जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन और संदार आज की मंडी में सेल के लिए उ रही है 14 लिटर दूद रेड़ी है और रेट कितना बता रहे है रेट कितना बता रहे है एक पांच एक लाख पांच है और सेल कितना तक के कर लेजिएगा तो चलिए मैं आप लोग को अगली भेंश को लेकर चलने का परियास कर रहा है किसान भाईयों देख सकते हो जो काफी बेहटरीन और संदार हाइट और लेंद के भेंश है और अर्डर भी काफी संदार बनाई हुई है हलाकि आप लोग को बैक से अडर भी देखाने का परियास कर रहा हूँ जिससे आप लोग को पता चल सकेगा कि किस परकार की भैंस आज की मंडी में सेल के लिए उपलब्द हो रही है हलाकि आप लोग अडर उडर देख सकते हो चिमी उमी काफी बेहतरीन और संदार है तो चलिए मैं आप लोग को इनका ओनर से एबाली भैंस का डिटेल लेने का परियास करूंगा दात में कितना है भैंस दात में छे है और बच्चा क्या है पारी बच्चा है जो कि आप लोग देख सकते हो पारी बच्चे के साथ में है और दूद कितना कर रही है दूद कितना कर रही है इनका ओनर है इन्होंने भैंस की दूद की छमता दस लिटर बताया है और रेट कित सब्सक्राइब देखा जा रहा है जो कि आप लोगे स्कीन पर देख सकते हो काफी बेहतरीन और संदार है तो कोशिज करूँगा मैं आप लोग को अगली भैंस को लेकर चलने का अप लोग को इस भैंस का देखा जा रहा है और इस पर बच्चा भी लगा दिया गया है तो आप लोग को धार पणहां देखाने के बाद इस भैंस की रेट कितना में बिकी है उस सब आप लोग को डीटेल देने का परियास करूँगा जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बहतरीन और संदार हाइट और लिंद की ये भैंस है जो कि आज की मंडी में ये भैंस सेल हो गई है जो कि आप लोग देख सकते हो काफी बेहतरीन है ये भैंस आप में कितना ये भैंस नात में मिली हुई है और बच्चा क्या बच्चा पारा है जो कि आप लोग इसकींट को देख सकते हो कितना दूद है बाड़ा लिटर जो कि आप लोग देख सकते हो इनकाउनर है इन्होंने पिकान को सब्क्राइब कर लिजे जिससे नए नय वीडियो आने वाले सबसे पहले आप तक पहुंच चाके तो जो आप लोग इसकीन पर देख सकते हो भैस यह भैस का आप लोग को डीटेल देने का परियास कर रहा हूं दात में कितना है जाथ में छे है और बच्चा क्या है और दूद कितना कर रही है दूद 12 High यहां पर बता दिजे हकीकत कितना तक के सेल हो पाएगी जो कि अप लोग हकीकत रेट बताईए कितना तक के सेल हो पाएगी बताईए फाइनल पराई एक लाख बावन हाजार इनका उनर है लेकिन यह बहुत सेल नहीं हो पाएगा इनका उनर है भैस को घर लेकर जाने का परियास करेंगे हलाकि एक लाख बावन हजार में भैस कभी भी सेल नहीं हो पाएगी तो कोशिश करूंगा मैं आप लोग को अगली भैस को लेकर चलने का